नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
झामुमो कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे Cm Hemant, यूपीए की बैठक आज। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री अपने संबोधन के दौरान अलग अलग जिलों से राजधानी Ranchi में जुटे कार्यकर्ताओं से घर वापस लौटने को कहेंगे। बता दें कि 17 नवंबर को ईडी ने मुख्यमंत्री से 9 घंटे से भी ज़्यादा समय तक की पूछताछ की है। दिन के करीब एक बजे ईडी कार्यालय पहुंचे सीएम रात को वापस सीएम आवास लौटे। इस दौरान कार्यकर्ताओं और समर्थकों का हुजूम सीएम आवास के बाहर बेचैन दिखा। आज इन्हीं कार्यकर्ताओं के साथ Cm Hemant संवाद करेंगे। बता दें, आज दिन के 11 बजे यूपीए विधायकों की बैठक भी आयोजित की गई है। दरअसल कल भी पूरे दिन यूपीए विधायक सीएम आवास में जुटे थे। शाम को वापस लौटकर सीएम ने बस इतना कहा कि सब ठीक है, चिंता की कोई बात नहीं, कोई विस्तृत बातचीत नहीं हुई थी। आज यूपीए विधायकों की बैठक सीएम आवास में होगी, जिसमें विपक्ष के हमलों पर पलटवार की रणनीति पर चर्चा हो सकती है। अबुआ राज का सपना दिखाकर बबुआ ने Jharkhand को लूटा। बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह पूर्व सीएम रघुवर दास ने गुरुवार को चंदवा के बोरसीदग मैदान में महागठबंधन की सरकार पर जमकर भड़ास निकाली। हेमंत सरकार को लूट और भ्रष्टाचार की सरकार बताया। उन्होंने कहा कि अबुआ राज का सपना दिखाकर बबुआ मुख्यमंत्री बनकर पूरे Jharkhand को लूटने बैठे हैं। यहाँ के आदिवासी भाई बहनों ने अंग्रेजों से जिस खनिज संपदा की लूट के विरुद्ध लड़ाई लड़ी थी, उसे सोरेन परिवार लूटने में लगा हुआ है। जल्द ही Jharkhand में भ्रष्टाचार, भूखमरी और भय खत्म होने वाला है। इस भ्रष्टाचारी सरकार के दिन अब पूरे हो चुके हैं। Jharkhand का तापमान में गिरावट के आसार। Jharkhand में राजनीतिक तापमान बढ़ा हुआ है, लेकिन तापमान में गिरावट के आसार हैं। अगले तीन दिनों में तापमान में तीन से चार डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट हो सकती है। इससे ठंड और बढ़ेगी। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि अगले तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में तीन से चार डिग्री सेल्सियस गिरावट आने की संभावना है। Jharkhand में भले ही सियासी सरगर्मी बढ़ी हो, लेकिन ठंड के इस मौसम में अगले तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में तीन से चार डिग्री सेल्सियस गिरावट आने की संभावना है। वाटर बेल सिस्टम को लेकर बैठे स्कूलों के प्राचार्य। केरल और कर्नाटक जैसे राज्यों के सरकारी स्कूलों में तीन बार वाटर बेल बजाई जाती है ताकि विद्यार्थियों में पानी की कमी न हो, वह स्वस्थ और फिट रहे। क्या बच्चों के बेहतर स्वास्थ्य के लिए Jharkhand के स्कूलों में पानी पीने की घंटी नहीं बज सकती? इसी मुद्दे पर राजधानी के विभिन्न स्कूलों के प्राचार्यों से विमर्श किया गया, लेकिन उनमें सहमति नहीं दिखी। कोई वाटर बेल सिस्टम को विद्यार्थियों के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण बता रहा है तो किसी का कहना है कि इससे पढ़ाई बाधित होगी। वहीं स्वास्थ्य विशेषज्ञों का कहना है कि यह सिस्टम बच्चों के लिए लाभकारी होगा। बता दें, बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अमिताभ कुमार ने बताया है कि बच्चों को स्कूल में लंच करने का पूरा समय नहीं मिल पाता, ऐसे में वे पानी कहाँ पी सकेंगे।
चतरा में एक दिसंबर से चलेगा फाइलेरिया उन्मूलन अभियान। Jharkhand के चतरा जिले में आगामी एक दिसंबर से पंद्रह दिवसीय फाइलेरिया विलोपन कार्यक्रम की शुरुआत होगी, जिसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। जगह जगह बैनर व पोस्टर चिपकाने का कार्य भी शुरू हो चुका है। अभियान में दो वर्ष से अधिक उम्र वाले लोगों को दवा का खुराक दिया जाएगा, जिसका माइक्रो प्लान तैयार किया जा रहा है। चतरा में पहली बार लोगों को डीईसी व एल्बेंडाजोल के साथ आइवरमेक्टिन का टैबलेट वितरण किया जाएगा। इससे पूर्व राज्य के सिमडेगा जिले में आइवरमेक्टिन टैबलेट वितरित किया गया था। इस वर्ष Jharkhand के आठ जिलों में लोगों के बीच वितरण किया जाएगा, जिसमें चतरा जिला का नाम शामिल है। धनबाद में धंसी जमीन, 25 से 30 लोगों के दबे होने की आशंका। धनबाद में जमीन धंसी है। घटना के बाद मलबे में 25 से 30 लोगों के दबे होने की आशंका है। घटना जिले के ईसीएल मुगमा क्षेत्र अंतर्गत कापासारा आउटसोर्सिंग कोलियरी की है। यहाँ शुक्रवार तड़के अवैध खनन के दरमियान चास धंस गई है। 100 मीटर के दायरे में भूधसन हुआ है। घटना को लेकर स्थानीय लोगों में दहशत है। ये घटना धौड़ा इलाके से कुछ ही दूरी पर घटित हुई है। पूरे रास्ते में चौड़ी चौड़ी दरारें हैं। स्थानीय लोगों के मुताबिक घटना को अढ़ाई घंटे बीत चुके हैं, लेकिन पुलिस नहीं पहुंची। अधिकारियों ने भी सुध नहीं ली है। मलबे में दो दर्जन से अधिक लोगों के फंसे होने की आशंका है। ठंड के मौसम में निमोनिया मरीजों की संख्या बढ़ी। पोस्ट कोरोना के बाद निमोनिया जैसी बीमारी का खतरा बढ़ गया है। ठीक होने के बाद ऐसे मरीजों की संख्या मिल रही है। रिम्स और सदर अस्पताल में लगातार बदलते मौसम में निमोनिया से ग्रसित मरीज आ रहे हैं, जिनकी हिस्ट्री खंगालने पर पता चल रहा है कि वे पहले कोविड नाइन्टीन से ग्रसित थे। रिम्स मेडिसिन विभाग के एचओडी डॉक्टर विद्यापति के अनुसार ओपीडी में आए दिन फेफड़ों की समस्या लेकर मरीज पहुंच रहे हैं, जिनमें निमोनिया के लक्षण बताया जा रहा है। अधिकतर मरीज कोरोना से ग्रसित हैं, जिसके बाद उन्हें निमोनिया के लक्षण दिख रहे हैं। हालांकि अभी इस पर शोध होना बाकी है कि जिसके बाद यह पता चल पाएगा कि ठीक होने के बाद भी इन मरीजों की रोग प्रतिरोधक क्षमता किस हद तक कम हुई है। cm Hemant बोले, पंकज मिश्रा के अवैध खनन की मुझे जानकारी नहीं। Jharkhand की राजनीति व शासन व्यवस्था के इतिहास में 17 नवंबर गुरुवार के दिन एक अहम कड़ी के रूप में जुड़ गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अवैध खनन मामले में प्रवर्तन निदेशालय के समक्ष हाजिर हुए। ईडी ने मुख्यमंत्री से 9 घंटे 40 मिनट तक पूछताछ की। इधर यूपीए के मंत्री, विधायक व नेता मुख्यमंत्री आवास के सामने डटे रहे, केंद्र सरकार के खिलाफ भी बोले। बता दें, पेशी से पहले मुख्यमंत्री ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ईडी के तरीके पर सवाल उठाया व राज्यपाल पर भी निशाना साधा। ईडी के नाम चिट्ठी भी जारी की और फिर काफिले के साथ ईडी कार्यालय पहुंचे। छोटे भाई बसंत मुख्यमंत्री को छोड़ने ईडी कार्यालय तक गए। इधर पूछताछ के दौरान ही रात लगभग नौ बजे उनकी पत्नी कल्पना सोरेन ईडी कार्यालय पहुंची। मुख्यमंत्री उनके साथ ही ईडी कार्यालय से बाहर आए। मुख्यमंत्री के पेशी को लेकर राज्य में राजनीतिक सरगर्मी बढ़ गई है। झामुमो के कार्यकर्ता कई जिलों से राजधानी में भी पहुंच गए हैं।
बसंत सोरेन बोले, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हैं और वही रहेंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पेशी को लेकर गुरुवार को एयरपोर्ट रोड स्थित ईडी कार्यालय के सामने दिन भर गहमागहमी का माहौल रहा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन काफिले के साथ दिन के ग्यारह बजकर चौवन मिनट पर ईडी कार्यालय पहुंचे। इनके साथ छोटे भाई व dumka से विधायक बसंत सोरेन व प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद पिंटू मौजूद थे। ईडी कार्यालय में बसंत सोरेन व अभिषेक प्रसाद को अंदर जाने से रोक दिया गया। इसके बाद वे लौट गए। इस क्रम में मीडिया कर्मियों से बातचीत करते हुए विधायक बसंत सोरेन ने कहा है कि हमारा पूरा Jharkhand है, सिर्फ साहेबगंज ही क्यों बात कर सकते। संताल परगना व कोल्हान में हमारा किला मजबूत है। राज्य में कुछ लोग बेवजह परेशान हैं, हम इसे परेशानी नहीं मानते। हमारे साहब एजेंसी के सामने गए हैं, अपनी सफाई देंगे। यह पूछे जाने पर भाजपा नेता ट्वीट कर रहे हैं कि अब सीएम नहीं बचेंगे। श्री सोरेन ने कहा है कि शाम तक स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री हैं और वही रहेंगे। मुख्यमंत्री को आज किया जाएगा सम्मानित। सीएम आवास में आज शुक्रवार को दोपहर 12 बजे यूपीए विधायक दल की बैठक होगी। इस बैठक में कई मंत्री भी शामिल होंगे। बता दें, Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा द्वारा शुक्रवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को Jharkhand राज्य के गठन के बाद उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नियोजन नीति लागू करने और Jharkhand आंदोलनकारियों का मान सम्मान बढ़ाने के लिए Jharkhand आंदोलनकारी गौरव पुत्र सम्मान से नवाजा जाएगा। साथ ही आभार सम्मेलन का आयोजन भी किया जाएगा। इस सम्मेलन में राज्य के सभी जिलों के आंदोलनकारी पारंपरिक वाद्य यंत्रों के साथ भाग लेंगे। यह जानकारी Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा के संस्थापक पुष्कर महतो ने दी है। डीएसई के आठ बार पत्र लिखने के बाद भी डीपीएस Ranchi ने नहीं लिया नामांकन। शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 का पालन दिल्ली पब्लिक स्कूल Ranchi नहीं कर रहा। सत्र शुरू हुए सात माह बीत गए, बावजूद इसके पंद्रह बच्चों को नामांकन नहीं मिला। इन बच्चों की सूची जून में ही जिला शिक्षा अधीक्षक सह नोडल पदाधिकारी आरटी Ranchi आकाश कुमार ने स्कूल को भेजी थी। स्कूल को नामांकन जल्द पूरा कर डीएसई कार्यालय को अवगत कराने की भी बात कही गई थी। इसके बावजूद डीपीएस Ranchi ने बच्चों का नामांकन नहीं लिया। इस दौरान मई से अब तक नोडल पदाधिकारी आठ बार प्राचार्य को पत्र लिखकर हिदायत दे चुके हैं। चयनित बच्चों के अभिभावक गुरुवार को जाकिर हुसैन पार्क के समक्ष धरना देने पहुंचे। Ranchi में 45 लाख इनामी राशि के लिए भिड़े खिलाड़ी। Ranchi के मेगा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स के ठाकुर विश्वनाथ सहदेव इंडोर स्टेडियम में गुरुवार को खेलो इंडिया वीमेंस वुशु लीग का उद्घाटन मुख्य अतिथि खेल निदेशक सरोजनी लकड़ा ने किया। मौके पर उन्होंने कहा है कि Jharkhand सरकार खिलाड़ियों को हर संभव सहयोग कर रही है। उन्होंने महिलाओं को अपनी शक्ति पहचानने की प्रेरणा दी। बता दें कि प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वालों को कुल 45 लाख रुपए का पुरस्कार दिया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.